आज मैं बात करने वाला हूँ Fire hydrant की ड्राइंग को रीड कैसे करते हैं और Fire hydrant को साइट पर इंस्टॉल कैसे करते हैं। सो फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। Fire hydrant का डायग्राम है ताकि आपको समझने में आसानी हो। होज नोज़ल और ये आपका पंपर नोज़ल, उसके बाद अपर बैरल और ये वाला जो है लोअर बैरल, ये पोर्शन आपका शू कहलाता है। ये फिर आपका gate valve और ये वॉल बॉक्स और ये वाटर मेन लाइन। अब हम चलते हैं आपको इसके ड्राइंग की तरफ, जो एक्चुअल ड्राइंग इसकी होती है। इसे आप ये देख सकते हैं, ये आपका Fire hydrant है। ये पैम्पर आपका जो नोज़ल है, ये इसका जो फेस है ये हमेशा रोड साइड ही होगा। इसमें देखिए लिखा हुआ है इंस्टॉल्ड फेसिंग रोड साइड। उसके बाद ये होज नोज़ल, यहाँ पर जो आपकी जो टैंकर आएगा, जो पाइप कनेक्ट होगी, तो इसमें पाइप कनेक्ट होगी। ये आपका भी जो आपने देखा था, ये आपने देखा था lower barrel and upper barrel. उसके बाद ये आपका वेरी करेगा, ये आपकी जो इन्वर्ट लेवल, आपका जो वाटर लाइन का इन्वर्ट लेवल है, ये उसके हिसाब से हो सकता है यहाँ पर इसे इंक्रीज़ एंड डिक्रीज़ होता रहेगा। ये सेम हाइट का नहीं होगा, जो आप ऑर्डर देंगे उस हिसाब से ये बनकर आएगा। उसके बाद फिर ये आपका ग्रेवल, यानी यहाँ पर आपकी जो है जो कंक्रीट होगी तो उसका दिखा रहा है कि ग्रेवल होगा। उसके बाद ये कंक्रीट होगी, कंक्रीट बेस। उसके बाद ये आपका फ्लेंज एडॉप्टर। फिर आप ये आते हैं आपके वॉल की तरफ, ये gate valve है और ये वॉल बॉक्स जो वॉकवे में कनेक्ट होगा, ये वॉकवे की फिनिशिंग, जो वॉकवे का फिनिश फ्लोर लेवल होगा, और ये आपका जो gate valve ये उसे फ्लश करेगा। और फिर इसके बाद ये आपकी जो मेन लाइन पोर्टेबल की, जिसमें आपका Fire hydrant कनेक्ट करेगा, ये आपकी मेन लाइन। इस तरह से हम ड्राइंग रीड करते हैं। उसके बाद फिर अलग अलग सेक्शन कटा हुआ है। ये वॉल बॉक्स का जो सेक्शन है कुछ इस तरह से दिया हुआ है वॉल बॉक्स का। उसके जहाँ पर आप देख रहे हैं जो कंक्रीट है, इसे हम THURST block बोलते हैं। THURST block के लिए आप ये ड्राइंग देखते हैं, जहाँ पर टी है वहाँ पे THURST block आपका आएगा, जहाँ पर 90 का बेंड है वहाँ पर THURST block आएगा, जहाँ पर आपका 45 है वहाँ पर आपका THURST block आएगा। उसके बाद फिर आपका THURST block की जो है कैलकुलेशन दी है, उसका ABC जो है वो कितनी कंक्रीट होगी। और फिर आपका अगर आप देखते हैं तो ये आपका जो वॉल बॉक्स है, यानी gate valve का और आपका Fire hydrant की मिनिमम डिस्टेंस 1 मीटर होनी चाहिए, 1000 mm, यानी मिनिमम 1 मीटर होना चाहिए। ये स्टैंडर्ड है। उसके बाद फिर आप ये कैलकुलेशन देखते हैं, जहाँ पर टी है वहाँ पर ए कितना होना चाहिए, बी कितना होना चाहिए, सी एंड डी। बट हम एक्स्ट्रा रखते हैं ताकि जब वाटर का जो है प्रेशर पड़ेगा तो उसमें वाइब्रेशन क्रिएट होगा। इस वजह से अगर मेरा THURST block थोड़ा सा बड़ा ही हो तो हमें कोई इशू नहीं है, वो बेहतर है हमारे लिए। इस तरह से हम ड्राइंग रीड करते हैं।
उसके बाद आइए साइट पर चलते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरा Fire hydrant है जो साइट पर इंस्टॉल हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, ये उसका वॉल्व है। मिनिमम आपकी डिस्टेंस जो है 1 मीटर रखी गई है, ये ज़्यादा है, यानी 1 मीटर से कम नहीं होना चाहिए, जैसा कि आपने ड्राइंग में देखा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो बॉटम स्पूल है आपका वो 3 पीस लगा हुआ है, यानी लोअर बैरल जिसे बोलते हैं, आप स्पूल भी बोल सकते हैं। ये आपका THURST block बनाया जा रहा है टी पर। इस तरह से जहाँ पे बेंड है आपका यहाँ पर भी THURST block आएगा, यहाँ पे 90 है, और आपका जहाँ पर 45 का बेंड है वहाँ पर भी THURST block आएगा। तो जब ये टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर आपका 90 पर THURST block आएगा। ये आपका वॉल्व है और इसी के ऊपर इस पर रॉड डालेंगे और ऊपर वॉल बॉक्स तक कनेक्ट करेंगे। जो हमारा फिनिश फ्लोर जो आएगा वहाँ तक उस रॉड को ले जाएंगे और वहाँ तक कनेक्ट करेंगे ले जाकर। ये आप देख सकते हैं इसमें स्पूल ज़्यादा है, यानी बॉटम बैरल। ये आपका फुल Fire hydrant है। तो इस तरह से हम साइट पर इंस्टॉल करते हैं अपने Fire hydrant को। उसके बाद फिर टेस्टिंग करते हैं। टेस्टिंग करने के बाद फिर आप जब अप्रूव हो जाए उसके बाद हम THURST block बनाते हैं, उसके बाद फिर backfilling करते हैं।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये टॉपिक आपको? कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और जो न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.